नमस्कार, आप देख रहे हैं लुक स्मार्ट। तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख और बड़ी खबर पर।
भाजपा की पहली सूची में पीलीभीत नहीं, वरुण गांधी को लेकर नई चर्चाएँ। सपा ने भी खोले पत्ते। उत्तर प्रदेश में इक्यावन लोकसभा सीटों पर उम्मीदवारों की जारी सूची में पीलीभीत शामिल नहीं है। शनिवार को जारी पहली सूची में पड़ोसी जिलों की कई सीटों पर टिकट घोषित होने के बावजूद पीलीभीत सीट का ज़िक्र न होने से चर्चाओं का दौर शुरू हो गया है। माना जा रहा है कि यहाँ कोई नया प्रत्याशी मैदान में उतार कर वरुण गांधी को किसी दूसरी सीट पर भेजा जा सकता है। पीलीभीत सीट से मौजूदा समय में वरुण गांधी सांसद हैं। इस सीट की पहचान भी मेनका गांधी और वरुण गांधी के नाम से होती है। वरुण गांधी आए दिन ज़िले में गाँवों का भ्रमण कर जनसंवाद करते रहते हैं। इधर करीब दो वर्ष से वह सरकार की विभिन्न नीतियों और महत्वपूर्ण मुद्दों पर अपनी आवाज़ उठाते रहे हैं। इसको लेकर राजनीति गलियारे में उनकी टिकट को लेकर कयास भी लगाए जाते रहे हैं। वहीं पिछले कुछ समय में भाजपा को लेकर उनकी नरमी के कुछ और संकेत दिए हैं। ऐसे में चर्चा यह भी रही है कि वरुण गांधी या उनकी माँ मेनका गांधी में किसी एक को टिकट मिलेगा। ऐसा होने पर वरुण गांधी की सीट भी बदली जा सकती है। चर्चा सुल्तानपुर की ज़्यादा है। अब शनिवार को सूची में उनका नाम न होने से सीट बदले जाने की ही चर्चा ज़्यादा है। हालाँकि कोई भी इस पर खुलकर नहीं बोल रहा है। पीलीभीत सीट के जातीय समीकरण में कुर्मी और लोध मतदाताओं को अहम माना जाता है। बीसलपुर क्षेत्र में कुर्मी मतदाताओं की भूमिका महत्वपूर्ण है। इसी तरह अन्य विधानसभाओं का हाल है। सपा ने भी खोले पत्ते। कई नाम चर्चा में। समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार का नाम लेकर भी चर्चा तेज है। अब तक सात से आठ उम्मीदवारों ने राष्ट्रीय अध्यक्ष को आवेदन सौंपा है। पूर्व मंत्री भगवत सरन गंगवार का नाम भी चर्चा में है। सपा जिलाध्यक्ष जगदेव सिंह जग्गा ने बताया कि सात से आठ लोगों ने राष्ट्रीय अध्यक्ष को आवेदन सौंपा है। पूर्व मंत्री के नाम की भी चर्चा है।
खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी और खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए लुक स्मार्ट।